Hello friends, welcome to Niaimagination dot com. सबसे पहले वीडियो को इस तरीके से लाइक करें और उसके बाद सब्सक्राइब बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया तो। और अगर आप बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आपको मेरी सभी वीडियोस मिल जाएंगे जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करूंगी। और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करते रहिएगा अगर आपको अच्छी लगी है तो। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इतने क्रिएटिव Hand Towels जिनको आप अपने घर पे ही पुराने जो towels होते हैं उनसे लेकर या फिर न्यू towel को ही इनोवेट कर कर आप बना सकते हो। सो, इसके लिए आपको करना क्या है, सो, आपको पता है आपके जो छोटे बच्चे होते हैं उनके सॉफ्ट टॉय अगर ख़राब हो जाते हैं या फिर उनको फेंकने वाले हो गए तो उससे बेटर है आप उनसे इतने प्यारे से towel आइडियाज़ मैंने आपके लिए लेकर आई हूँ, इस तरीके से आप बना सकते हो। जैसे कि फेस फेस उसका ले लिया और उसके नीचे आप छोटे छोटे सैंपल भी बना के ट्राई करते ही हो ना अपने कपड़ों के शर्ट वगैरह के, तो उससे इनको अटैच कर लो towels को। और आप देख सकते हो कैसे डबल towel यहाँ पर अटैच किया गया है। और आपने फ्रॉक स्टाइल ये towel बना लिया अपने आप ही, और आपने एक तरीके से खुद ही सीख भी लिया कि इस फ्रॉक को कैसे बनाना है। और इसको towel बहुत बनाना बहुत आसान है कि जैसे कि दो towels है या फिर एक ही towel को आधा आधा करके उसको आपने साइड से और नीचे से स्टिच कर लिया और यहाँ सेंटर में प्लीट्स डाल दी और ऊपर एक चोली टाइप बना दी, और इससे इतना ही प्यारा Hand Towel बन गया जिसको आप अपने किचन में लगा सकते हो, बच्चों के, छोटे बच्चों के रूम्स में या हैंड वॉश जहाँ करते हैं वहाँ पे ये सब लगा सकते हो। इस तरीके से ये डॉल भी मुझे बहुत ही प्यारी लग रही है। आप देख सकते हैं ये मार्केट में new idea आया है जिसको आप अपने घर पे ही यस बना सकते हो, क्योंकि इसमें इतना कुछ नहीं है। आपका घर के जो आपके बच्चों के फेवरेट टॉयज़ हैं उनको डेली खेलना पसंद है तो उससे हैंड वॉश करके अच्छी आदतें उनमें डेवलप करवा सकते हो। या फिर अगर आपके घर में बच्चे नहीं हैं तब भी आप इसको सेल भी कर सकते हो बनाकर। इन अराउंड टू हंड्रेड रुपीज़ तक एक towel सेल हो जाता है और इसकी कॉस्ट अगर आप खुद बनाओगे तो बहुत ही कम पड़ेगी। सो दो सौ से लेकर चार सौ रुपये तक ये इनोवेटिव towel सेल हो रहे हैं मार्केट में। और ये आप देख सकते हो सिंपल Hand Towel जो ये वाला बना है बो टाइप का, इसमें सिर्फ बो बनाई है और ये बिल्कुल Hand Towel को ना ट्रायंगल रख के ऊपर बो लगा दी गई है और ताकि इसको हैंग किया जा सके, और ऊपर वो लूप, लूप बनाया है। ये तो मुझे बहुत ही प्यारा लग रहा है। आप देखिएगा कि इस Hand Towel को कैसे बनाया गया है। सिंपल Hand Towel है, इसका कॉर्नर पकड़ के इसको ऐसे लग, रख दिया गया है यहाँ से, और ऊपर से हैंगिंग के लिए लूप लगाया है और ये बो बना दिया है। बो बनाने की वीडियो मैं आपको दे दूंगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप घर पे ही अपने आप ये प्यारी सी बो भी बना सकते हो। आप देखोगे सिंपल हैंकी है, घर का जो यूज़ होता है हैंकी वो। आई होप ये सभी आइडियाज़ आपको अच्छे लगे होंगे और आप देख सकते हैं इससे ऐसे हैंड वॉश भी किए जा सकते हैं। सो Niaimagination डॉट कॉम ऐसे ही देखते रहें। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.